नमस्कार दोस्तों, Gurukul Academy में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज हम आप लोगों के लिए विज्ञान के टॉप 50 क्वेश्चन लेकर आए हैं जो बार बार परीक्षा में पूछे जाते हैं। अगर आप लोग किसी भी एग्जाम्स की तैयारी करें जहाँ पे विज्ञान एग्जाम में आती है, सभी एग्जाम्स के लिए फ्रेंड्स ये क्वेश्चन बहुत ही फायदेमंद रहने वाले हैं, बहुत ही यूजफुल रहने वाले। तो फ्रेंड्स इस वीडियो को अंत तक जरूर देखना और आपसे रिक्वेस्ट है प्रत्येक क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर ताकि जो भी आपके डाउट है साथ में ही क्लियर होते चले जाएँ। अगर आपको वीडियो अच्छे लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के पास शेयर करें। और फ्रेंड्स याद रखना, एक क्वेश्चन का आंसर देने के लिए आपको पाँच सेकंड का वक्त मिलेगा, उसके बाद हम आपको आंसर बता देंगे। तो फ्रेंड्स चलेगा क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। देखिए हमारा पहला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन से रंग का तरंग दैर्ध्य सबसे अधिक होता है? कौन से रंग का तरंग दैर्ध्य सबसे अधिक होता है? तो फ्रेंड्स लाल रंग का तरंग दैर्ध्य सबसे अधिक होता है, यानी ए ऑप्शन होगा राइट आंसर, लाल रंग। ठीक है, देखिए नेक्स्ट है, एक माइक्रोन किसके बराबर होता है? किसके बराबर होता है फ्रेंड्स एक माइक्रोन? तो एक माइक्रोन बराबर होता है zero point zero zero one M M के, यानी ऑप्शन डी होगा राइट आंसर, zero point zero zero one M M के बराबर होता है एक माइक्रोन। ठीक है, नेक्स्ट है, सभी गैस शून्य आयतन प्राप्त करती हैं जब तापक्रम घटाया जाता है। कितना तापक्रम घटाया जाता है? कितना? माइनस दो सौ तिहत्तर degree Celsius, minus two seventy three degree Celsius, यानी ऑप्शन सी होगा राइट आंसर। देखिए नेक्स्ट है, अम्ल बदलता है, किसको किसमें बदलता है फ्रेंड्स? अम्ल एसिड किसको किसमें बदलता है? किसको किसमें? नीले लिटमस को लाल में, यानी ए होगा राइट आंसर, नीले लिटमस को लाल में बदलता है अम्ल, याद रखना। ठीक है, नेक्स्ट है, चीनी के घोल में तापक्रम बढ़ाने पर चीनी की जो विलेयता है कैसी रहती है? कैसी रहती है जी? बिल्कुल बढ़ती है। चीनी के घोल में तापक्रम बढ़ाने पर चीनी की विलेयता, यानी ऑप्शन बी होगा राइट आंसर, क्या है? बढ़ती है। ठीक है, देखिएगा नेक्स्ट, कार्बन का शुद्धतम रूप कौन सा है? कार्बन का शुद्धतम रूप कौन सा है? तो फ्रेंड्स हीरा है कार्बन का शुद्धतम रूप, यानी ऑप्शन डी होगा राइट आंसर, हीरा। ठीक है, देखिए नेक्स्ट है, निम्नांकित में से कौन सा तत्व कार्बनिक यौगिक में मौजूद रहता है? कौन सा तत्व कार्बनिक यौगिक में मौजूद रहता है? कौन सा? कार्बन रहता है, यानी ए होगा राइट आंसर, कार्बन। ठीक है, नेक्स्ट है, कौन सी गैस का आवरण सूर्य से निकली पैराबैंगनी विकिरण को अवशोषित करता है? कौन सी गैस का आवरण करता है? ओजोन गैस का आवरण, यानी ए होगा right answer, ozone gas. Right, next है, मायोपिक आंख किसके प्रयोग द्वारा ठीक की जा सकती है? मायोपिक आंख को किसके प्रयोग द्वारा ठीक किया जा सकता है? अवतल लेंस के द्वारा, यानी ए होगा राइट आंसर, अवतल लेंस। राइट, आगे चलेगा देखिए नेक्स्ट, कंप्यूटर की भाषा में कंपाइलर क्या होता है? कंप्यूटर की भाषा में कंपाइलर क्या होता है? क्या होता है? उच्च स्तरीय भाषा की मशीन स्तरीय भाषा में रूपांतरण करने का प्रोग्राम है कंपाइलर, यानी सी होगा राइट आंसर। क्या है? उच्च स्तरीय भाषा की मशीन स्तरीय भाषा में रूपांतरण करने का प्रोग्राम है, याद रखना। चलिए फिर अगला क्वेश्चन देखिए क्या है। ए डब्ल्यू ए सी एस का पूर्ण रूप क्या है? क्या है जी? Airborne warning and control system है ए डब्ल्यू ए सी एस का पूर्ण रूप, यानी ऑप्शन बी होगा right answer, airborne warning and control system. ठीक है, देखिए नेक्स्ट है, निम्न में से कौन एक इनपुट डिवाइस नहीं है? कौन एक इनपुट डिवाइस नहीं है? फ्लॉपी ड्राइव। फ्लॉपी ड्राइव एक इनपुट डिवाइस नहीं है, यानी ए ऑप्शन होगा राइट आंसर फ्लॉपी ड्राइव। ठीक है, नेक्स्ट, पोर्टलैंड सीमेंट का मुख्य संघटक क्या है? क्या है जी? चूना, सिलिका, एलुमिना और मैग्नीशिया है पोर्टलैंड सीमेंट का मुख्य संघटक, ऑप्शन सी होगा राइट आंसर। ठीक है, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, फोटोग्राफी में पिक्चर के रूप में प्रयोग होता है, किसका प्रयोग होता है फोटोग्राफी में पिक्चर के रूप में? किसका होता है? सोडियम थायोसल्फेट का होता है, यानी ए ऑप्शन होगा जी राइट आंसर, सोडियम थायोसल्फेट। ठीक है, नेक्स्ट है, रेक्टिफायर का प्रयोग किया जाता है, किस लिए किया जाता है रेक्टिफायर का प्रयोग? एसी को डीसी में बदलने के लिए रेक्टिफायर का प्रयोग किया जाता है जी, ऑप्शन डी होगा राइट आंसर, एसी को डीसी में बदलने के लिए। ठीक है, नेक्स्ट है, रतौंधी किस विटामिन की कमी से होता है? किसी कमी से होता है? विटामिन ए की कमी से होता है रतौंधी, ऑप्शन ए होगा right answer, vitamin A. Vitamin A का केमिकल नेम होता है रेटिनोल। क्या होता है? रेटिनोल होता है विटामिन ए का केमिकल नेम, याद रखना। समृद्ध स्रोत गाजर है। देखिए नेक्स्ट, स्थिर पानी में मिट्टी का तेल डालने पर मच्छर कम होते हैं क्योंकि यह क्या करता है? लार्वा के सांस में बाधा डालता है। स्थिर पानी में मिट्टी का तेल डालने पर मच्छर कम होते हैं क्योंकि यह लार्वा के सांस में बाधा डालता है, ऑप्शन सी होगा राइट आंसर। ठीक है, देखिए नेक्स्ट है, कंप्यूटर में प्रयुक्त असेंबली भाषा कौन सी है? कंप्यूटर में प्रयुक्त असेंबली भाषा है कौन है? केवल बाइनरी संख्याएं हैं, यानी ऑप्शन बी होगा राइट आंसर, केवल बाइनरी संख्याएं। ठीक है, नेक्स्ट है, मानव शरीर की बृहत्तम कोशिका कौन सी है? स्नायु कोशिका क्या है? मानव शरीर की बृहत्तम कोशिका है, ए ऑप्शन होगा राइट आंसर, स्नायु कोशिका। देखिए नेक्स्ट है, वैद्युत अपघटन में कौन सा नियम लागू होता है? वैद्युत अपघटन में कौन सा नियम लागू होता है? कौन सा? फैराडे का नियम लागू होता है वैद्युत अपघटन में, ठीक है ना, ऑप्शन डी होगा राइट आंसर, फैराडे का नियम। देखिए नेक्स्ट है, इलेक्ट्रॉनिक वोल्ट इकाई है, किसकी इकाई है? इलेक्ट्रॉनिक वोल्ट किसकी? ऊर्जा की इकाई है, यानी ऑप्शन सी होगा राइट आंसर ऊर्जा, राइट। नेक्स्ट है, पृष्ठ तनाव की विमा क्या है? पृष्ठ तनाव की विमा क्या है? तो ये है एम टी माइनस टू, यानी ए रहेगा राइट आंसर। देखिए नेक्स्ट है, एक लड़की झोले पर झूल रही है, यदि वह खड़ी हो जाए तो झूलने का आवर्तकाल कैसा होगा? अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है, सभी लोग फटाफट वीडियो को लाइक करेंगे, अपने फ्रेंड्स के पास शेयर कर देंगे ताकि कुछ लोग और यहाँ आएँ और अपने एग्जाम की तैयारी को अच्छे से आगे बढ़ाएँ। तो फ्रेंड्स, एक लड़की झोले पर झूल रही है, यदि वह खड़ी हो जाए तो झूलने का आवर्तकाल घट जाएगा। कैसा होगा? घट जाएगा, यानी ऑप्शन बी होगा राइट आंसर। ठीक है, देखिए नेक्स्ट है, यूरिया में नाइट्रोजन की मात्रा कितनी होती है? यूरिया में नाइट्रोजन की मात्रा कितनी होती है? 46% होती है यूरिया में नाइट्रोजन की मात्रा, यानी ए ऑप्शन होगा राइट आंसर 46%। देखिए नेक्स्ट है, कुत्ता में गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है? कितनी? 78 होती है कुत्ता में गुणसूत्रों की संख्या, यानी ऑप्शन सी होगा राइट आंसर 78। नेक्स्ट है, पारे का प्रतिरोध शून्य होता है, कितने तापमान पर होता है पारे का प्रतिरोध शून्य? कितने पर? 4 केल्विन पर होता है। ऑप्शन सी होगा राइट आंसर 4 केल्विन पर। ठीक है, देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, मिथेनॉल को कहते हैं, क्या कहते हैं मिथेनॉल को? क्या कहते हैं? वुड एल्कोहल कहा जाता है जी मिथेनॉल को, यानी ऑप्शन सी होगा right answer wood alcohol. Right. Next है, साधारण लोलक के समय को दोगुना करने के लिए धागे की लंबाई कितनी होनी चाहिए? कितनी होनी चाहिए? जी हाँ बिल्कुल 4 गुनी होनी चाहिए, ठीक है ना। साधारण लोलक के समय को दोगुना करने के लिए धागे की लंबाई 4 गुनी होनी चाहिए, ऑप्शन सी होगा राइट आंसर। देखिए मानव त्वचा को रंग कौन प्रदान करता है? मोस्ट वीवीआई क्वेश्चन बहुत बड़ा एग्जाम में आता है, जल्दी से आप लोग फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का आंसर देंगे। जी हाँ देखिए क्वेश्चन दिया है कि मानव त्वचा को रंग कौन प्रदान करता है? मेलानिन करता है, यानी ऑप्शन डी होगा राइट आंसर, मेलानिन, याद रखना, ठीक है। देखिए नेक्स्ट है, मानव नेत्र में कहाँ रक्त नहीं पाया जाता? कहाँ पर रक्त नहीं पाया जाता मानव नेत्र में? कहाँ? कार्निया में रक्त नहीं पाया जाता है, ऑप्शन बी होगा राइट आंसर कार्निया, ठीक है। चलिए फिर अगला क्वेश्चन देखिए क्या है। देखिए जब प्रकाश वायु से कांच में जाता है तो क्या होता है? जल्दी से इस क्वेश्चन का आंसर देंगे फ्रेंड्स, मोस्ट वीवीआई क्वेश्चन है, बहुत बार एग्जाम में आता है, जल्दी से बताएंगे फ्रेंड्स। यहाँ देखिए जब प्रकाश वायु से कांच में जाता है तो तरंग दैर्ध्य घटती हैं, यानी ऑप्शन बी होगा राइट आंसर। क्या होता है? तरंग दैर्ध्य घटती हैं, ठीक है। नेक्स्ट है, एस्कॉर्बिक अम्ल किस विटामिन का नाम है? एस्कॉर्बिक अम्ल किस विटामिन का नाम है? तो विटामिन सी का केमिकल नेम होता है, विटामिन सी का केमिकल नेम होता है ascorbic acid, right. Option C होगा राइट आंसर। नेक्स्ट है, ध्वनि किस रूप में यात्रा करती है? किस रूप में यात्रा करती है ध्वनि? तो याद रखना अनुदैर्ध्य तरंगों के रूप में यात्रा करती ध्वनि, यानी ऑप्शन बी होगा राइट आंसर। ध्वनि किस रूप में यात्रा करती है? अनुदैर्ध्य तरंगों के रूप में करती है, ठीक है। देखिएगा नेक्स्ट, सोनार मुख्यतः उपयोग किया जाता है, किसके द्वारा उपयोग किया जाता है सोनार? तो समुद्री यात्रियों के द्वारा उपयोग किया जाता है फ्रेंड्स सोनार, यानी ऑप्शन डी होगा राइट आंसर, समुद्री यात्रियों के द्वारा, राइट। नेक्स्ट है, सूर्य में नाभिक ईंधन कौन सा है? सूर्य में नाभिक ईंधन है कौन? हीलियम है। सूर्य में नाभिक ईंधन, यानी ए ऑप्शन होगा राइट आंसर। सूर्य में नाभिक ईंधन कौन है? हीलियम है, ठीक है। नेक्स्ट है, शरीर की द्वितीय सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है? शरीर की द्वितीय सबसे बड़ी ग्रंथि पूछे तो ये अग्नाशय है, यानी ऑप्शन डी होगा राइट आंसर, अग्नाशय शरीर की द्वितीय सबसे बड़ी ग्रंथि है, ठीक है। नेक्स्ट है, नेत्र गोलक किस सेट द्वारा चालित होता है? किसके द्वारा चालित होता है नेत्र गोलक? जी हाँ, किसके द्वारा? छह मांसपेशियों के सेट द्वारा, यानी ऑप्शन नंबर बी होगा राइट आंसर, याद रखना। नेक्स्ट, सभी अम्लों में सबसे अधिक समान तत्व कौन सा है? सभी अम्लों में सबसे अधिक समान तत्व कौन है? हाइड्रोजन है, यानी ए ऑप्शन होगा राइट आंसर, हाइड्रोजन सभी अम्लों में सबसे अधिक समान तत्व, याद रखना। देखिएगा नेक्स्ट, ऑक्सीकरण को किस रूप में परिभाषित किया गया है? ऑक्सीकरण को किस रूप में परिभाषित किया गया है? किस रूप में? इलेक्ट्रॉनों की हानि के रूप में किया गया है, यानी ऑप्शन डी होगा राइट आंसर, इलेक्ट्रॉनों की हानि के रूप में, ठीक है। नेक्स्ट है, अम्ल का स्वाद कैसा होता है? अम्ल का स्वाद कैसा होता है? खट्टा होता है फ्रेंड्स अम्ल का स्वाद, राइट। ऑप्शन बी होगा राइट आंसर, खट्टा होता है अम्ल का स्वाद, याद रखना। देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रकाश वर्ष इकाई है, किसकी इकाई है प्रकाश वर्ष? जी हाँ, याद रखेंगे प्रकाश वर्ष इकाई है दूरी की, किसकी फ्रेंड्स? दूरी की इकाई प्रकाश वर्ष दूरी की, यानी ए रहेगा राइट आंसर। दूरी की सबसे बड़ी इकाई पारसेक है और एक पारसेक में तीन दशमलव दो छह प्रकाश वर्ष होते हैं, ये भी याद रखना। देखिए नेक्स्ट, एक जूल बराबर होता है, किसके बराबर होता है एक जूल?
एक जूल बराबर होता है, किसके बराबर होता है? दस की पावर सात अर्ग के बराबर होता है एक जूल, यानी ए ऑप्शन होगा राइट आंसर, दस की पावर सात अर्ग। राइट, नेक्स्ट, पिंड का भार शून्य नहीं होगा। कहां पर शून्य नहीं होगा पिंड का भार? पिंड का भार शून्य नहीं होगा कहां पर? स्वतंत्र गिरने के दौरान, यानी ऑप्शन बी रहेगा राइट आंसर। पिंड का भार शून्य नहीं होगा स्वतंत्र गिरने के दौरान। राइट, नेक्स्ट है, वर्षा की बूंदें किसी के कारण से गोलाकार होती हैं? वर्षा की बूंदें किसी के कारण से गोलाकार होती हैं? तो पृष्ठ तनाव के कारण से होती हैं, यानी ए रहेगा राइट आंसर, पृष्ठ तनाव। राइट, देखिएगा नेक्स्ट, जब बर्फ की टुकड़ी पर दबाव बढ़ाया जाता है तो उसका गलनांक कैसा रहता है? कैसा रहता है? घट जाता है फ्रेंड्स। जब बर्फ की टुकड़ी पर दबाव बढ़ाया जाता है तो उसका गलनांक घट जाता है, यानी ए होगा राइट आंसर, घट जाता है। ठीक है, चलेगा देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, आग पकड़ने के लिए कौन सा फाइबर न्यूनतम प्रवृत्त है? कौन है? सूती है, ऑप्शन बी रहेगा राइट आंसर। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नॉन स्टिक रसोई के बर्तन पर किसकी परत होती है? नॉन स्टिक रसोई के बर्तन पर किसकी परत होती है? टेफ्लॉन की परत होती है जी नॉन स्टिक रसोई के बर्तन पर, यानी ऑप्शन सी होगा राइट आंसर, टेफ्लॉन। ठीक है, नेक्स्ट है, चलेगा देखिए, कौन सी धातु नाइट्रिक अम्ल द्वारा प्रभावित नहीं होती? कौन सी धातु नाइट्रिक अम्ल द्वारा प्रभावित नहीं होती? सोना, यानी ऑप्शन बी होगा राइट आंसर, सोना, याद रखना। देखिए नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसे भारी जल कहा जाता है? इनमें से किसको कहते हैं भारी जल? किसको कहते हैं? ड्यूटेरियम ऑक्साइड को कहा जाता है भारी जल, ऑप्शन बी होगा राइट आंसर, ड्यूटेरियम ऑक्साइड। ठीक है, देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन, लाफिंग गैस है, इनमें से क्या है लाफिंग गैस? नाइट्रस ऑक्साइड है, यानी ए रहेगा राइट आंसर, नाइट्रस ऑक्साइड। तो फ्रेंड्स ये थे आज के हमारे क्वेश्चंस जो अभी कंप्लीट हो गए हैं। अगर कोई डाउट है शेयर कीजिएगा, सभी के डाउट्स अगली क्लास में क्लियर किए जाएंगे। जो लोग पहली बार यहाँ आए हैं जल्दी से आप लोग फटाफट चैनल सब्सक्राइब करेंगे, साथ में बेल आइकन पर भी क्लिक कर लेंगे। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया, सभी लोग फटाफट वीडियो को लाइक करेंगे, अपने फ्रेंड्स के पास शेयर करेंगे। ठीक है, तो फ्रेंड्स चलेगा, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।